इस वीडियो में CA Foundation course का book order करने का पूरा process बताएंगे, लेकिन उससे पहले आपके मन में जो doubt आता है, वो doubt clear कर देते, अगर आपको कोई भी problem होता है, तो यहाँ पे contact us, CDS portal पे जाना, और सबसे नीचे आ जाना, book order करने के बाद 30 से 40 दिन लगता है book आने में, तो या तो आप wait कर सकते हो, या नहीं तो detail में mail कर सकते हो, फिर भी mail भी करोगे, फिर book आने में जो समय लगेगा, वो उतना तो समय लगेगा ही लगेगा, बट किसी-किसी students का होता क्या है कि new registration कर रहा है, फिर भी CDS का mail आने के बाद, सबसे पहले registration confirm का mail आता है, इसके बाद CDS का mail आता है, त जो book order करने जाते हैं, तो coupon apply नहीं होता, फिर में book order नहीं कर पाते हैं, ऐसे case में students किसी भी comment box में comment ना करें, आपको तुरत, ये जो CDS portal का mail ID सबसे नीचे में आपके screen पे सो कर रहा है, इन पे mail करें detail में, या नहीं तो mobile number सो कर रहा है, mobile से contact करें, क्योंकि ऐसे situation पे सिर्फ औ नहीं होतो चैनल को जरूर सबस्क्राइब कीजिए, ताकि CA Relator एक भी important update और announcement मिसना होगे, फिरी में CA Foundation new course का book कैसे order करोगे, detail में जानेंगे इस वीडियो में, live demo पूरा process बताएंगे कैसे आप लोग CA Foundation June 24 या December 24 का book order करोगे, इस वीडियो को देखने के बाद आपको कोई और वीडियो को देखने का ज़रूरत ही नहीं परेगा, आप चाहो तो mobile phone से book order कर सकते हो new course का, या आप चाहो तो laptop या desktop से भी book order कर सकते हो, हम लोग detail में जानेंगे, live demo पूरा process बताएंगे, कैसे आप लोग CA Foundation June 24 या December 24 का book order करोगे, ये complete live demo full process वीडियो होगा, तो आपके मन में जितना सारा doubt आ रहा होगा ना सारा doubt इस वीडियो में clear हो जाएगा, आपको CA Foundation new course का फिरी में book order करना, तो सबसे पहले आपको ये करना है, क्या आपने CA Foundation new course में registration किया है, अगर आपको June 24 में exam देना, या December 24 में exam देना, तो इसके लिए क्या करना परेगा, आपको registration करना परेग सिर्फ और सिर्फ online registration करना होता है, मैंने detail वीडियो बना रखा है, वीडियो का लिंक आपको description में मिल जाएगा, तो सबसे पहले काम ये करना है, कि आपको registration कर लेना है, registration करने के बाद, आपको क्या करना, आपके मन में ये भी doubt आ सकता है न कि registration कैसे करना, मैं एक बार फिर से रहा हूँ, कि मैंने detail वीडियो बना रखा है, CA foundation new course में कैसे registration करना है, और उसी वीडियो मैंने बता रखा है, कि registration करने का क्या होगा last day, प्लीज उस वीडियो को देख लीजिएगा, वीडियो का link आपको description में मिल जाएगा, और हाँ students, जैसे ही आप लोग registration करते हो, तो उसी स का mail आ जाता है, इसके बाद आप लोग फिरी में book order कर पाओगे, आपके मन में doubt आ सकता है कि registration confirm का, तो mail message आ चुका, अभी तक CDS का mail message नहीं आया, 10 से 15 दिन हो गया, तो प्लीज आप लोग book order करके देखना, coupon apply हो जाएगा, automatic, so don't worry, अगर coupon apply नहीं होता है, तो wait कर लेना, coupon apply हो कब exam form fill करना है, कैसे करना, कब admit card आने वाला, mistake कर देते हैं, आप से मैं बात कर रहा हूँ, हर attempt में कुछ students मुझे बोलते हैं, क्या, कि exam नहीं दे पा रहा है, exam form fill ही नहीं कर पाया, admit card में problem हो गया, ये सारी गलती आप ना करो, इसलिए Charter Studies के YouTube चैनल को subscribe कर दीजिए, ताकि आ अगर हाँ, टेली ग्राम पे सर्च करना है Charter Studies और Charter Studies का Telegram चैनल को जरूर जोइन कर लेना, कोई भी official notification आता है, तो PDF मैं Charter Studies के Telegram चैनल पे share करता हूँ, तो mistake मत कर लेना, सोचना भी नहीं, आप लोग सीधा जोइन कर लेना Charter Studies का Telegram चैनल को, साथ में अगर आप लोग मुझ CDS पर कर रहा, इस पर आपको क्लिक कर देना, जैसे ही आप लोग क्लिक करोगे, ICDS के official portal पे आजाओगे, ओपर में Sign In सोग कर रहा, आपको उस पर क्लिक कर देना, जैसे ही आप लोग Sign In पर क्लिक करते हो, ध्यान से बाते को सुन लेना, जो लोग और डेडी Sign Up कर चुके हैं, उनको सिर्फ पूर्शिप रजिस्टेशन नंबर डेट आप वर्थ लिखना है, साइन इन कर लेना, जो लोग अभी तक नहीं किये, क्योंकि न्यूए स्टुडेंट्स होंगे, तो अभी तक आप CDS पोर्टल पे आईडी नहीं बनाए हो, तो साइन अप पे क्लिक करना, यहाँ पे आपको अपना पूरा नाम, इमेल आईडी रजिस्टर्ड इमेल आईडी लिखना है, इसके बाद मेंबर्शिप नंबर ऑप्शनल होता है, फिर इसके बाद GSTIN नंबर भी ऑप्शनल होता है, यहाँ पे कुछ भी नहीं लिखना है आप लोगों को, फिर इसके नीचे में डेट आप बर्थ, जो की रजिस्टर्ड डेट आप बर्थ है, CA Foundation कोर्स में वही लिखना है यहाँ पे, CDS पोर्टल पे डेट आप बर्थ ही लोगिन का काम करेगा, तो मिस्टेक मत कर देना, जल्दबाजी में गलत डेट आप बर्थ मत लिख देना, तो मैं यहाँ पे students का पूरा नाम, उसका email ID लिख देता हूँ, इसके बाद score down करके नीचे आता है, यहाँ पे डेट आप बर्थ लिखना है, जो mobile number दियो, वही mobile number यहाँ पे लिखना है, इसके नीचे में address लिखना है, यहाँ पे कौन सा address लिखे, जहाँ पे भी आपको book मंगबाना हो, आपको घर पे मंगबाना हो, या कहीं गए हो पढ़ने, वहाँ पे book मंगबाना, country को select करना है, आप लोग अपने हिसाब से select कर लिजिएगा, जहाँ पे भी book मंगबाना चाहते हो, वहीं character दिजिएगा, जहाँ पे book मंगबाना हो, उस area का pin code number, सही pin code number लिख दिजिएगा, इसके बाद capture फिल कर लिजिएगा, capture सही से fill करने के बाद, sign up पे click कर देना, इसके बाद क्या करना, दुवारा से CDS portal पे आना है, Google पे लिखना है, ICAI का official website पे CDS लिखा आ रहा है, वहाँ पे आ जाना, इसके बाद sign in पे click करना, अब आप लोग क्या करोगे, ध्यान से बाते को सुना, जो लोग old student होंगे, और new course में conversion किये होंगे, उनको 500 payment करना परेगा, book order करने के लिए, जो लोग new registration किया, या अभी तक कभी book ही order नहीं किया, वो लोग फिरी में book order कर सकते, ध्यान से बाते को सुने, अब ध्यान से बाते को सुने ना, जो लोग पहली वार website पे आ रहे हैं, चाहे वो old भी students होंगे, उनको sign up करना परेगा, sign up कैसे करना मैंने detail video बना रखा, अगर आपको पता ही नहीं है, कि आपने sign up किया या नहीं किया, तो आप sign up करके देख लेना, वहाँ पे लिख देगा, कि आप already sign up कर चुक्छे, सीधा sign in करो, registration number, CRO, NRO, WRO, ERO, इस सब चीज से start होता है, registration number लिखने बाद, add the right ICI.org नहीं लगाना है, आपको registration number लिखना है, इसके बाद date of birth लिखना है, और capture fill करना है, capture गलत fill नहीं करना है, और सीधा sign in कर लेना है, एक बाद sign up करने के बाद, mobile number से login नहीं करना है, start shopping पे click करना है, जैसे ही आप लोग start shopping पे click करते हो, इसके बाद क्या करना है, scroll down करके थोरा सा नीची आना है, और कोशिस ये करना है, laptop या desktop से ही अब book order करे, इसके बाद यहाँ पे new course पे click करना, इसके बाद foundation पे click करना, जैसे ही foundation पे click करोगे, हिंदी मीडियम करना चाते हो, तो हिंदी पे click करके, लेकिन मेरे हिसाब से new course का, हिंदी मीडियम का book अभी available नहीं है, जब होगा उसके बाद ही book, आप लोग order कर सकते हो, इसके बाद English medium पे click करना है, जैसे English medium पे click करोगे, scroll down करके सबसे नीची आजाना है, आपको पूरा set करना है, bundle करना है, बुक का, चारो paper का करना है, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे click कर देना, अब ध्यान से बाते को सुना है, यहाँ पे क्या लिखा है, foundation study kit, June 24 and onward exam, मतलब यही book applicable होगा, June 24 के लिए and December 24 के लिए, अब ध्यान से बाते को सुना है, एक बार select all पे click करना है, और एक ही बार गलती से दो तीन बार नहीं click करना है, एक बार add to card पे click करना है, और हाँ students, यहाँ पे आपको accounts का दो book आएगा, लेकिन यहाँ पे एक ही book सो करना है, एक ही book के अंदर दो book आजाएगा, so don't worry, टोटल यहाँ पे चार book सो करना है, लेकिन आपके पास पांच book आएगा, add to card पे एक बार ही click करना, जैसे ही आप लोग एक बार click करते हो, उपर में add to card वाले option पे एक बार click करना, delivery address यहाँ पे सो कर, और कर रहे हो, तो free में book order कर पाओगे, conversion वाले students को 500 payment करना परेगा, और सिधा book order हो क्या, book जैसे ही order करते हो, tracking number यह सब आने में समय लगता है, वैसे AI बोलता कि आए कि 12 दिन के अंदर में, 12 working days के अंदर में book deliver करवा देंगे, बट students ऐसा भी होता, 30 से 40 दिन लग जाता है book आने में, तो आपको relax रहना, tracking number यह सब जब आपका book आने वाला होता है, उस समय mail प्याता है, इतना जल्दी नहीं मिल जाता है, book order कर लिए, relax हो करके, आप लोग पढ़ाई करो, सब के बारे में आपको update mail प्या जाएगा, नमबर पे भी message आजा है, और हाँ students, तीन काम करना, अभी आप लोग charter studies के YouTube चैनल को सब्सक्राइब, नहीं क्यों तो सब्सक्राइब कर लिए, इसके अलाबा charter studies के टेलीग्राम चैनल को जोईन कर लिए, टेलीग्राम पे सर्च करना है charter studies, 70,000 से भी ज़्यादा students जोईन करके benefit ले रहे, और इसके अलाबा आपको क्या करना है, charter studies के Instagram को भी follow कर लेना है, ये तीन जगा मैं update करता हूँ, तो इसका link Instagram का link आपको description में मिल जाएगा, प्लीज follow कर लीजिए,